यह question number है जी 7, construct a rhombus STUV, when ST 6 cm, यह यह वली एक side जो ST है, यह 6 cm है और इसकी चारों sides ही 6 cm होंगी, and SU, देखें, SU, यह diagonal है, diagonal है 9 cm, अब यह case है, कि एक side गिवन है, और एक diagonal गिवन है, इस तरह से हम अब एक rhombus बनाएंगे, जी, इसके लिए सबसे पहले हमने ST line draw कर दी 6 cm, अब इतनी ही 6 cm ही आपने compass खोल लेनी है, और यहां से उपर एक न, ऐसे arc लगा देनी है आपने, चाहें तो आप इतर रखके दूसरी भी ऐसे ही लगा दीजेगा, यह two arcs हमने लगा दी हैं, और इस question में जो diagonal है, वो है 9 cm, तो अब मैंने यह compass 9 cm की open कर ली है, और यह S पर रखके इस तरफ को एक सिरफ cut करूँगा, दूसरा इधर रखके cut नहीं करना, क्योंकि गलत हो जाएगा, क्योंकि रोंबस का न, दोनों diagonal एक जितने नहीं होते, एक अगर 9 cm है, तो दूसरे की कुछ और measurement होगी, इसलिए सिरफ ए एक diagonal ही आपने draw करना था, वो draw किया तो हमें यह point मिल गया, इसका नाम है ST, इसका नाम है U point, और U point पे आप compass रखने हैं इतनी, ST इतनी 6 cm, और हम यहां रखके इधर को एक line ऐसे arc लगाएंगे, तो इस तरह एक और point हमें मिल गया, जैसे S था यह वाला, यह T था, U था और इस क्या करना है, अब हमने इस तरह U को इस से भी मिला देना है, और V से भी, इस तरह V को S से मिला देंगे, तो हमारी rhombus त्यार हो जाएगे, यह rhombus की चारों साइट, जो ना, वो है 6 cm की, और 8 diagonal यह वाला जो ना, यह है 9 cm, और यह मैंने line draw करके 9 cm लिख भी दिया, अगर अब measurement चेक करें, तो यह आपको पता चल रहा है, देखें, इधर 9 cm ही आ रही है, जबकि इसका second वाला diagonal देखेंगे, तो उसकी length 8 cm आ रही है, इससे आपको यह clear हो गया, कि जब rhombus बनती है, तो उसके दोनों diagonal की length एक जितनी नहीं होती, square के diagonal की length भी एक जितनी होती है, और rectangle के diagonals क C, B, और इस तरह के question की कोई और copy यानि ऐसा कोई question review exercise में नहीं है, यह एक ही question है, इसकी practice करें